हेलो दूस्तों आप लोग स्वागत हमारे और भी विशल दिरुसेवन में आज हम लोग फिट से एक न्यू रुक्रमेंट के बारे में बात करने वाले हैं जो हिंदुस्तान को पर लिमिटेट की और से दो हजार चोविस के लिए आपका न्यू अपडेट प्रुवाइट किया गया है जो भी गंडेट इंट्रेस्टड हो प्रिज नोटिफिकेशन को चेक आउट कर सकते हैं यहाँ पे आपका रुक्रमेंट आउट किया गया है ग्रेजुएट इंजिनियर ट्रेनर जी इटी थू केट स्कोर के बेशिष प्रेफ कर इसे पर कर सकते हैं ओपन डेट समिशन ओन लाइन अप्लिकेशन के लिए और लाजट अप्लिकेशन के लिए आपका देट इस जू किया गया है आपका यहां पर 29 जनवरी 2024 से लेकर आप नाइंटीन फरवरी 2024 तक आप इस फोन को से यहां पे आपका वेकेंसी केटेगीरी बाइच आपका यहां पे डिस्टूबिट क्या गया है और यहां पे आपका रुकुर्मेंट आपका रिस्टूबिट क्या गया है यहां पे माइनिंग के लिए जोलोजी के लिए इलेक्टिकल के लिए यहां सीविल के लिए मेकनिकल क पूर्ड के लिए फिर यहां पर देख सकते हैं आपका 7 क्याटिग Riley में आपका इहां पर नमबर ओ पोंस्ट अपका चाहते हैं आप इस फूम को अप्लाई कर सकते हैं टोटल नंबरों पोस्ट अहां पे आपका 14 पोस्ट आपका रिलिज किया गया उसी परकार से काटेगरी की बेसिस पर आते हैं उस बेसिस पर यहां से आप देख सकते हैं सिपरकार से यहां पे नीचे स्क्रोल करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका यहां पे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन में मिनीमम आपका 60% मार्क्स आपका यहां पर होना चाहिए OBC और जेनरल कंडेट के लिए और आप SCST कंडेट यहां पर आते हैं तो आपका यहां पर 55% भी है तो आपका यहां पर सेलेक्शन प्रोसेस आपको कंप्लीट किया जाएग तो आप इस फोर्म को अप्लाई कर सकते हैं और यहां जोलोजी में आप देखते हैं पोस्ट ग्रेजुएट फूल टाइम जोलोजी आपका कोई इनवर्सिटी से पास आउट है तो आप इस फोर्म को अप्लाई कर सकते हैं इंस्टुमेसं में आप देख सकते हैं कि आपका फुल टाइम बेचलर डिग्री इन आपका देख सकते हैं कि एलेक्ट्रोनिक्स टेली कम्निकेशन में या एलेक्ट्रोनिक्स एंड कम्निकेशन में तो आप इस फोंग को अप्लाई कर सकते हैं आप सिबिल इंजिनियर है तो आपका फुल टाइम बेचलर डिग्री इन सिबिल म तो आप इस form को apply कर सकते हैं इस परकार से आपका category वाइज आपका distribute किया गया है फिर यहाँ पर दे सकते हैं electrical कि यहाँ पर distribute किया गया full time bachelor degree होना चाहिए electrical से तो आप इस form को apply कर सकते हैं इस परकार से 7 category में आपका यहाँ पर distribute किया गया है age limit provide किया गया है minimum age आपका यहाँ पर 18 होना चाहिए 18 अगर आपका complete हो चुगा है तो आप इस्वान को apply कर सकते हैं maximum आपका category बाइज आपका distribute किया गया है आप S.A.S.T. O.V.C. और E.W.S. एक service man candidate है तो आपका यहाँ पर एदली सेशन मिलने वाला है first में आप दे सकते हैं स.A.S.T. conduct के हैं तो आपका 5-year का O.V.C. conduct के हैं तो आपका 3-year का agilisation मिलेगा P.W.D., General और E.W.S. conduct के हैं तो आपका 10-year का O.V.C. के हैं तो आपका 13-year का S.A.S.T. conduct के हैं तो आपका 15-year का एक service man है तो आपका government role के basis पर आपका यहाँ पर एज लिमीट आपको प्रोबाइट किया जाएगा selection process आपका get score marks आपका 70% आपका यहाँ पर वेटेज रहने वाला है और personal interview में आपका 30% आपका वेटेज रहेगा इस basis पर आपका selection process आपको complete किया जाएगा इस परकार से जो भी गंडेट इस फोर्म को अप्लाई करना चाहते हैं 2024 के लिए आपका new update प्रोभाइट किया गया है यहां मैं आपको description में total देदूंगा link आप simply अच्छे से check out करके आप इस फोर्म को अप्लाई कर सकते हैं मैं आपको official website में आपको देदूंगा किजिएगा या कोई बारे सानी होती है तो हमें comment किजिएगा आज के लिए नहीं thank you